देश दे परदान मंत्री, मानियोग नरिंदर मोदी जी दे, ग्रेव इखे, सारियां संस्थामा दे, साड़े तार्मिक संस्थामा और देश दियां प्रमानिस हस्थियां अज जिते कठियों याने यूँ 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 आप लोगों के बीच परह करके जो मैं सिखा हूँ जो गुरु महाराजों ने सीख दी है, सब तो नहीं कर पाता हूँ, लेकि जितना कर पाता हूँ, उसी से मुझे आशिरवाद मिलते हैं, और मैं कर और ज्यादा करने का मन करता है। जिनाने पारतनों माननी मोदी जी जैसे प्राइम मिनिस्टर दिते हैं। कि अमरसर में आपको मिलेते हैं, और उसके बाद आज मिलेते हैं। तो आपको अच्छीवन धन्य हो जाता है, तो आज आपकी चरन रज मेरे घर में हुई है, यह मेरा सौक भाग्य है। मुदी जी, बढ़ी किर्पा है आपकी, जो आप कर रहे हो परमात्मा, हम तो द्वा करने आया हैं, कि आपको और टाकत मिले, और शिक्खों को, जो हम सारी उमर ये था, कि हमारा भी कुछ देखेगा, आप कर रहे हो, इसे जैदा करो, परमात्मा आपका बला करें। ये देश कोई 47 में पैदा नहीं हुआ आई जी, हमारे गुरु महराजों ने कितनी तपस्या की है, इमर्जन्सी में, बहुत बड़ा हमारे जुल्म हम सब पे हुआ, और मैं तो बराबर पता हैं, उसमा हैं, इंजाब में जो सत्याग्रह हुआ था, इमर्जन्सी के खिलाब तो बड़ा अद्भूत था जी, अब मैं उसमें अंडरगाउंट रहता था, तो अंडरगाउंट रहना है तो कुछ कपड़े बड़े बदलने पड़ते थे, तो मैं सीखे के कपड़ में ही रहता था जी, मैं पगड़ी पैठता था अरे सेवा मुझे करनी है अजी, सेवा मुझे करनी है, अब मुझे बताईए साथ कोरोना में, कि आप ही लोग हैं जिनको अक्सिजन का लंगल लगाने का मुन कर गया, ये छोटी बात नहीं जी, अब मुझे बताईए अफगानिस्तान का, इतना अभी भी हमारा कोई महा हव गुरुगरंद साहब सम्मान से वापिस आना चाहिए तो हमने उस व्यवस्ता की दुनिया के देशों से बात की यहां तक लाने के लिए स्पेशल प्लेइन का प्रभंद किया और मैंने मेरे मंत्रियों को कमाना को भी देखिए मैं मानता हूँ यह मेरे लिए सेवा का बहुत बड़ा अवस्ता है आप जाइए सिरसाजी भी गए हमारे हर्दिपूरी जी गए सर पर गुरुगरंद साहब को लेकर के साथ सम्मान के साथ क्योंकि मैं मानता हूं जी यह हमारे जीवन की बहुत बड़ा अनमोल रतन है सही अनमोल रतन है जी गुजरात का होने के नाते हमेशा कहता हूं कि मेरा तो आप लोगों से खूल का रिस्ता है क्योंकि गुरु गोईन सेंच जी के जो पहले पंच प्यारे थे उसमें एक मेरे गुजरात का द्वारिका का था जी गुरु नानक देव जी के जीवन में साब उन्होंने जीवन की साधना का सबसे ज़्यादा समय जहां भीता आया कि वो स्थान हमारे पास नव हो एक 6 किलो मेटर दूर समझोता करके हम नहीं ला सके था मैंने भी डिप्लोमेटिक शुरू की कम से कम क्योंकि दूर्बिन से सब लोग मैं भी दूर्बिन से देखता था पहले जब पज्चाब रहता था तो मेरा मन करता था कुछ तो करें कि ऐसा पवित्र काम था गुर्माराजों का असिरवाद था कि हो गया हो गया और इतने कम समय में जो वहां आमने जगा बनाई है आप मैंसे बहुत लोग गए है इतने कम समय में जिए इस रधा के बेना नहीं होता है तो मैं आपको कहता हूं यह घर आपका है मैं भी आपी कि तरह चलते-चलते आया हूं कर चलते-चलते की गुर्द्वारे चला जाओं